कॉंग्रेस के द्वारा जब भी देखो तब महिलाओं का अपमान किया जाता है एक लड़की श्रत्ता जिसके 35 टुकड़े करके एक विधर्मी ने फ्रिज में रखे और एक एक करके उसको फिका पूरी योजना के अंतरगन लब जिहाद का जो एक जहर फैल रहा है हमारे के लिए एक देश के लिए कलंक है इसको मिटाना हम सबकी जिम्मेदारी है और इसमें जागरुकता लाना हम सबकी मेदारी है क्यूअ कि हिंदु कभी भी इस प्रकार के कारेत नहीं करता इतनी बीभत सहत्या इतनी कुरूरता इतनी रशनसता ये तो कोई और नहीं कर सकता ये तो सिर्फ लब जिहाद के जो अनुगामी है वही कर सकते हैं इसलिए इन से जागरूत जागरूत करना इस चीज से दूर हटाने के लिए हमें महिलाओं के लड़कियों के अंदर में ये जगाना पड़ेगी कि वास्ता में आप हिंदू हैं हिंदूों में विवाह करिए ये लव अब कुछ नहीं होता है लव तो अब जिहाद हो गया है और इसलिए प्रेम जो पहले हुआ करता तो वो समर्पण का नाम प्रेम माना जाता है हम सन्यासिये एक बात कहा करते हैं और वास्ता में हमारा जीवन इस प्रकार का होता है कि जब हम प्रेम करते हैं अटूट प्रेम करते हैं और हम प्रभु को समर्पित हो जाते हैं फिर हमारे पास कुछ नहीं बचता है इसे कहते हैं प्रेम और समर्पण और हम पूरी जिंदगी अपनी प्रभु के लिए समर्पि के बाद इसमें जिहाद जोड दिया गया है निश्चित रूप से ये पाप है दुराचार है आनाचार है ब्रश्टाचार है और इस तरह का समर्थन करने वाले अशोग गहलोत राजिस्थान के मुख्यमंत्री उन्होंने जिस प्रकार से इसके पक्ष में बयान दिया है उस ल वालों को मार दिया जाता है लड़कियों का अपहरण करके उनको तमाम प्रकार से प्रताडित किया जाता विवाह कर लेता है बेच दिया जाता विवाह कर लेते हैं और विवाह करके उनके साथ क्रूरतम जो अत्याचार है वो किये जाते हैं जो बच जाती हैं भाग आती है वो तो बच जाती हैं और जिंद की भर होती है लेकिन जो नहीं बच पाती वो अपने 35 टुकड़े और 37 टुकड़े और 100 टुकड़े करवा लेती है और इस प्रकार से हमारे देश की जो बालिका जो पूजी जाती है और उस बालिका का भविश्य खत्रे में है इसलिए हमें इस और जागरित होना चाहिए